Hello friend, welcome to my channel. तो आज का जनरेशन जो है सबको पसंद है पिज़्ज़ा। तो चले आज आपको पिज़्ज़ा बनाने के लिए जो चाहिए मोजरेला, बहुत महंगा है, तो एकदम घर में बनाइए। बस एक लीटर दूध से आपका एक बड़ा लार्ज साइज़ का पिज़्ज़ा बन के तैयार हो जाएगा। तो Mozzarella Cheese बनाना सिखाते हैं घर में, तो शुरू करते हैं Mozzarella Cheese.
तो यहाँ पे मैंने एक लीटर गाय का दूध ले लिया हूँ फ्रेश। ये बहुत अच्छा से सीखना है दोस्तों, यही चीज़ है। इसको गर्म नहीं करना है, जस्ट हल्का सा गर्म, मतलब जैसे दही जमाते हैं उससे भी कम गर्म करना है। ये एक मिनट भी नहीं लगता है गर्म होने के लिए, उतना ही गर्म करना है। मतलब जस्ट आपको हाथ में लगे कि थोड़ा सा गर्म हुआ है, उतना ही। उससे ज़्यादा गर्म करेंगे तो फिर फाट के दही नहीं, एकदम पनीर बन जाएगा। ठीक है ना दोस्तों। तो एक मिनट भी नहीं लगता है आपको। जैसे चूल्हा जलाते हैं थोड़ी देर में हाथ लगाना, देखना जस्ट एक एकदम से थोड़ा सा हल्का हाथ में लग रहा है। ओके, तो बंद कर देना है, उस टाइम बंद कर दीजिए चूल्हा। और अभी क्या करना है, इसमें धीरे धीरे VINEGAR को डालते रहिए और हिलाते रहिए। देखना दोस्तों, मोह बहुत ही एकदम गर्म नहीं करना, जस्ट ओके। तो देखिए हमने धीरे धीरे यहाँ पे VINEGAR डालते जा रहा हूँ और हिलाते जा रहा है। ये देखिए दूध से जो चीज़ है ये अलग हुआ। तो जैसे फट गया तो अपना VINEGAR डालना बंद कर देना है और इसको इकट्ठा कर लेना है। देखिए बहुत ही अच्छा से फट गया है, बहुत ही आसान है दोस्तों। पर आपको इसके लिए थोड़ा सा पहले से क्या करना है, आइस थोड़ा रखना है और ठंडा पानी, ठीक है। तो इसको हम निकाल लेते हैं। कितना अच्छा से बन गया है। ये जो पानी है दूध का, चीज़ निकालने के बाद इस पानी को फेंकना नहीं है, ये दोबारा काम में आएगा। ठीक है दोस्तों, ये इसको निकाल लेता हूँ और उस पानी को जो है बचा पानी उसको ऐसे ही रहने देंगे। तो इसको एक बर्तन में उठाइए या डायरेक्ट आप कोई भी छन्नी में डाल के इस तरह से इसको हाथ से निचोड़ लेना है अच्छा से, बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए।
अगर सूप छन्नी है तो सूप छन्नी में डाल के इस तरह से अच्छा से इसका पानी अलग कर लेना है। कपड़ा में डाल के अलग करने की कोशिश मत कीजिएगा, नहीं तो उसमें चिपक जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये देखिए अगर आपके पास छन्नी नहीं है तो इस तरह से हाथ में पकड़ के अच्छे से प्रेशर लगाइए दोनों हाथ से, और पूरा पूरा जो पानी है इसको निचोड़ निचोड़ लीजिए। तो तैयार है, पूरा नहीं तैयार है। ये देखिए दूध का जो पानी रखा हुआ था इसमें डालना है पानी, दो से तीन चम्मच आप डाल दीजिए भर भर के। ठीक है, इसी में से जो चीज़ में नमकीनपन आता है और दूध पानी को फिर से गर्म कर लेना है। इस बार अच्छा से गर्म करना है। ठीक है, इस बार हल्का गर्म नहीं, अच्छे से गर्म कर लेना है। देखिए उंगली लगाने से जलन हो रहा है। ठीक है, इतना गर्म। और उसके बाद इसमें डाल दीजिए जो चीज़ हमारा बनाया। चीज़ अभी फाइनली पूरा नहीं बना है दोस्तों, तो नमक पानी में इसमें डाल के अच्छा से इसको अल्टी पल्टी करके पूरा घुमाते रहिए कुछ देर तक। तो नमक इसमें अच्छे से आ जाएगा। उसके बाद इसको निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसको फिर से क्या करना है, इसका पानी हम फिर से अलग करेंगे। ठीक है, इसको भी अच्छा से निचोड़ लीजिए, पानी नहीं रहना चाहिए। पानी रहने से क्या होगा, जब आप पिज़्ज़ा बनाएंगे उसमें बहुत सारा पानी छोड़ देगा तो अब थोड़ा गीला हो जाएगा। ठीक है, तो अच्छा से निचोड़ना है। इसके बाद आता है ये लास्ट पोर्शन है, ये आइस वाला पानी है, फ्रिज का बिल्कुल कूल एकदम ठंडा पानी। इसमें अच्छा से काफ़ी देर तक रखिए तो क्या होता है, जैसे गर्म से निकालेंगे अचानक से ठंडे में डाल देंगे तो ये टाइट हो जाता है। ठीक है, तभी तो बनता है आपका चीज़। तो इसका भी पानी अच्छा से निकाल लेना है। तो दोस्तों रेसिपी अच्छा लगने से ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, ये देखिए आपका फाइनली चीज़ तैयार है। आप क्या करना है दोस्तों, इस चीज़ को अगर आप स्टोर करना चाहे तो एक एल्युमिनियम फाइल ले लीजिए या कोई भी एक डब्बे में रख के इसको फोल्ड कीजिए और सीधा फ्रीजर में रख दीजिए। काफ़ी दिन तक आप इसको रख सकते हैं, ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। तो अच्छा लगे तो ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching.